Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम डिजर्ट मिठाई बनाने वाले हैं और ये घर के ही सामानों से बन जाता है और बिल्कुल कम टाइम में बन जाता है और आसानी से बन जाता है। तो जैसे रक्षाबंधन का त्यौहार है और अचानक मिठाई बनाना रहे तो या फिर कब खाने का मन लगे तो भी बना सकते हैं, क्योंकि ये मिठाई बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट लगता है और आसानी से बन जाता है। तो देखते हैं इसके लिए किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले ये देखिए, मैं इस तरीके से टोस्ट ले ली हूँ, आप कोई सा भी टोस्ट ले सकते हैं। और इसके बाद फिर आधा लीटर दूध ले लिए हैं और करीब 200 ग्राम चीनी ले लिए हैं। और ये ड्राई फ्रूट है, ड्राई फ्रूट अपने मन पसंद से गार्निशिंग कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा से काजू को बारीक काट ली हूँ, थोड़ा से बादाम है और थोड़ा से पिस्ता है और 2 चम्मच कस्टर्ड पाउडर है। यदि आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो इसके जगह पे दूध पाउडर ले सकते हैं, अरारोट पाउडर ले सकते हैं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसका चीनी का चाशनी बनाएंगे और थोड़ा सा मैं रबड़ी बनाने वाली हूँ दूध का, उसके लिए थोड़ा सा चीनी को रख लेती हूँ। इसके बाद फिर इसमें जितना चीनी है उतना ही पानी डालेंगे और बस इसका पतला चाशनी बनाना है, कोई तार, एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनाना है। इसके बाद गैस को ऑन कर लेते हैं और इसको चलाते हुए चीनी को घोल लेते हैं। ये हमारा चाशनी बन के तैयार हो गया है। ये देखिए, इसको बस ऐसे चिपचिपा रहना चाहिए, ये कोई एक तार या दो तार की नहीं बनाना है। चीनी घुलने के बाद इसको 5 मिनट पका लिए हैं। इसके बाद फिर इसको उतार लेते हैं। दूध को इसमें डाल ली हूँ मैं, जो दूध रखे थे उसको, और थोड़ा सा दूध बचा लिए हैं और इसको दूध को उबलने देते हैं। और ये बचा हुआ चीनी है उसको भी इसमें डाल देते हैं और दूध को अच्छी तरीके से उबलने देते हैं। जब तक हमारा दूध उबल रहा है तब तक से ये थोड़ा सा दूध बचा के रखे हैं। ये देखिए, इसमें कच्चा दूध रहना चाहिए, ये ठंडा दूध रहना चाहिए। इसमें ये कस्टर्ड पाउडर है, ये देखिए, इसको डाल के बढ़िया से घोल लेते हैं। ये देखिए, दूध हमारा उबलने लगा है। तो ये बचा हुआ दूध में कस्टर्ड को इस तरीके से देखिए बढ़िया से घोल लिए हैं। और घोलने के बाद और इसको ऐसे मिला लेते हैं। इसके बाद फिर इसमें दूध में इसको डाल देते हैं और ऐसे करके लगातार चलाते रहना है इसको इस तरीके से। देखिए, ये हमारा बहुत जल्दी बढ़िया से पक भी जाता है और रबड़ी तुरंत बन के तैयार हो जाता है, गाढ़ा हो जाता है तुरंत। ये देखिए, तुरंत ही गाढ़ा हो गया है ये। तो इसको सिर्फ 1 मिनट और पका लेते हैं। मैं कस्टर्ड पाउडर डाली हूँ, वो वनीला फ्लेवर का है, उसमें वनीला का फ्लेवर है, सुगंध भी आ रहा है। तो मैं इलायची पाउडर नहीं डाली हूँ। यदि आप दूध पाउडर डालते हैं तो उसमें इलायची पाउडर डाल सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। अब ये हमारा रबड़ी बन के तैयार हो गया। अब और ये कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद इस तरीके से चलाते रहना है लगातार एकदम, नहीं तो लम्स पड़ जाता है और नीचे में चिपक भी जाता है। तो लगातार ऐसे करके चलाते जाना है। इसके बाद अब गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं क्योंकि ये गाढ़ा हो गया है। ये देखिए इस तरीके से चौकोर बाउल ले लिए हैं और इसमें ये टोस्ट है, इसको निकाल के ऐसे करके इसको जमाते जाना है। तो मैं पहले पूरा टोस्ट को जमा लेती हूँ, फिर बताती हूँ। इसको जमा लिए हैं। इसके बाद फिर इसमें चाशनी को डालते जाना है और चाशनी को बढ़िया से डालना है इसमें। इसके बाद फिर ये देखिए इसमें रबड़ी बना के रखे थे, इसको इसमें डालना है और डालने के बाद ऐसे फैलाते जाना है। तो मैं आधा रबड़ी को अभी डालेंगे। ये देखिए इसको आधा रबड़ी को डाल दी हूँ। इसके बाद इसको ऐसे करके फैला लेती हूँ। इसके बाद आप चाहे तो यहीं पर और ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, लेकिन मैं डायरेक्ट ऊपर में इसको गार्निशिंग करूँगी, इसीलिए नहीं डाल रही हूँ। इसको बढ़िया से अच्छी तरीके से ऐसे फैलाना है। रबड़ी को पूरी तरह फैला लिए हैं। इसके बाद फिर इसके ऊपर में एक लेयर और डालना है टोस्ट को। ये देखिए पूरा को जमा लिए हैं। इसके बाद फिर चाशनी को डालना है इसमें। अच्छी तरीके से इसमें चाशनी को डालना है क्योंकि बाद में ये टोस्ट पूरी तरह से बढ़िया चाशनी को सोख लेता है। और इसके बाद फिर से रबड़ी को डाल लेते हैं। अभी पूरा रबड़ी को डाल लेते हैं। पूरी तरह से फैला लिए हैं। अब इसमें ड्राई फ्रूट लगा लेते हैं। ड्राई फ्रूट को बढ़िया अच्छा से लगाना है, खाने में बढ़िया लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है। हमने अपने मन पसंद के इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। मैं बादाम डाल रही हूँ अभी। इसके बाद फिर इसमें काजू भी डाल दे रही हूँ। ये देखिए मैं खूब सारा इसमें ड्राई फ्रूट डाल दी हूँ। ये मिठाई में डालने से बढ़िया लगता है। आप इसके जगह पे चेरी डाल सकते हैं और टूटी फ्रूटी आता है उसको भी डाल सकते हैं। और इसके बाद फिर लास्ट में ये पिस्ता से इसका गार्निशिंग कर दे रही हूँ। से मैं गार्निशिंग कर ली हूँ और इसको ठंडा होने देते हैं। और ठंडा होने के बाद में इसको फ्रिज में जमाने के लिए रख देंगे 1 घंटा के लिए। उसके बाद फिर इसको काटेंगे। ये देखिए इसको फ्रिज से निकाल लिए हैं और ये हमारा जम गया है। तो इसको कट कर लेते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट मिठाई बन के तैयार होता है ये। इसको इस तरीके से देखिए कट कर लेती हूँ मैं।
इसके बाद कट कर लिए हैं। इसके बाद इसको निकाल लेते हैं। हमारा बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट ये मिठाई बन के तैयार हो गया है। ये देखिए कितना बढ़िया इसका दिख रहा है लेयर और कितना बढ़िया ये बन के तैयार हो गया है। ऐसे करके कट करके इसको रखते जाना है। कितना बढ़िया लेयर बन के तैयार हो गया है ये। ये देखिए कितना सॉफ्ट मिठाई है। एक बार मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये केक से भी ज़्यादा टेस्टी मिठाई बन के तैयार होता है ऐसे करके। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। इसी तरीके से इसको मिठाई को बनाया जाता है। आप लोग भी इसको ज़रूर बनाएं, या कुछ भी त्यौहार में या जब कभी मेहमान आ जाए और जल्दी यदि मीठा बनाने का मन रहे तो घर के ही सामान से, घर में रहता ही है, टोस्ट रहता है, दूध रहता है, तो घर के ही सामान से इसको बनाया जाता है। आप लोग इस मिठाई को ज़रूर बना के खाएं। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।